नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है प्रदीप। स्वागत है आपका स्टडी Search Point के यूट्यूब चैनल पर। प्राचीन भारतीय इतिहास विषय के अंतर्गत वीडियो के इस अंक में हम बात करेंगे वैष्णव संप्रदाय को लेकर के। देखेंगे कि वैष्णव संप्रदाय से संबंधित कौन सी ऐसी चीज़ें हैं जो कि परीक्षा की दृष्टि से महत्वपूर्ण हैं। वीडियो अगर पसंद आता तो अपने साथियों से साझा करें। हमारे चैनल पर पहली बार आएँ तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन अवश्य प्रेस करें। आप हमसे फेसबुक, ट्विटर और टेलीग्राम पर जुड़ सकते हैं। सामान्य अध्ययन से संबंधित जानकारियों को पढ़ने के लिए आप हमारी blog site study search point को विजिट कर सकते हैं। वीडियो के संदर्भ में किसी भी तरह के सुधार को लेकर आपके पास कोई सुझाव हो, वीडियो में किसी भी तरह की त्रुटि नजर आपको आती है तो उसको लेकर के कमेंट बॉक्स में कमेंट अवश्य करें, ताकि आने वाले वीडियो में हम सुधार करके बेहतर से बेहतर वीडियो आप तक पहुंचा सकें। तो शुरू करेंगे आज के अपने इस वीडियो के अंक को, जिसमें हम बात कर रहे हैं वैष्णव संप्रदाय को लेकर के। सबसे पहले देखेंगे कि जो संप्रदाय हैं उनके बारे में जानकारी कहाँ से मिलती है और कितने प्रकार के संप्रदाय हमें देखने को मिलते हैं। जो वेद और पुराण हैं उनसे हमें पांच तरह के संप्रदायों की जानकारी मिलती है और ये पांच तरह के संप्रदाय हैं वैष्णव संप्रदाय, शैव संप्रदाय, शाक्त संप्रदाय, स्मार्त संप्रदाय और वैदिक संप्रदाय। तो वैष्णव, शैव, शाक्त, स्मार्त और वैदिक संप्रदाय की जानकारी हमें वेद और पुराणों से मिलती है। अब वैष्णव संप्रदाय के लोग विष्णु को अपना परमेश्वर मानते हैं, अपना पालनहार मानते हैं। शैव संप्रदाय के लोग शिव को अपना परम परमेश्वर मानते हैं और वहीं शाक्त संप्रदाय के जो लोग हैं वह देवी को परम शक्ति मानते हैं, यानी कि मातृ शक्ति को ये मानते हैं। और वहीं स्मार्त संप्रदाय के लोग परमेश्वर के जितने भी रूप यहाँ पर हैं उन सभी को एक समान मानते हुए उनको परम शक्ति के रूप में मानते हैं। अब वैदिक संप्रदाय के लोग ब्रह्म को निराकार रूप में जानकर उसको ही सर्वप्रिय मानते मानते हैं। जो वैदिक संप्रदाय के लोग हैं वो ब्रह्म को निराकार रूप में मानते हैं और उसको सर्वोपरि मानते हैं, उसकी पूजा करते हैं, उसको एक ब्रह्म शक्ति के रूप में पूजते हैं। और जो स्मार्त संप्रदाय के लोग हैं वह परमेश्वर के जितने भी रूप यहाँ पर प्रचलित हैं, भले वो वैष्णव, शाक्त, शैव और वैदिक संप्रदाय के अंतर्गत जितने भी रूप यहाँ पर प्रचलित हैं उन सभी को एक समान मानते हुए उन सभी की पूजा करते हैं। और शाक्त संप्रदाय के लोग मातृशक्ति यानी कि देवी को परम शक्ति के रूप में पूजते हैं। वैष्णव विष्णु को और शैव शिव को परम शक्ति के रूप में पूजते हैं। तो ये एक मोटी मोटी चीजें थी वैष्णव, शैव, शाक्त, स्मार्त और वैदिक संप्रदाय को लेकर के। अब इस वीडियो के अंक में हम बात करेंगे वैष्णव संप्रदाय से संबंधित जितनी भी चीजें हैं उस पर चर्चा करेंगे। शैव, शाक्त, स्मार्त और वैदिक संप्रदाय से संबंधित चीजों के बारे में वीडियो के अगले अंकों पर हम चर्चा करेंगे। तो चलिए जानते हैं वैष्णव संप्रदाय से संबंधित चीजों को लेकर के।
देखिए, जो भागवत धर्म है उससे वैष्णव धर्म का विकास हुआ है और परंपरा के अनुसार जो वैष्णव धर्म के प्रवर्तक रहे हैं वह आपके वृष्णि यानी कि इसको सात्वत वंशी कृष्ण रहे हैं। सात्वत वंशी कृष्ण कह सकते हैं, इसके प्रवर्तक रहे हैं, या इसको वृषण भी कहा जाता है। तो वृषण वंश के कृष्ण को वैष्णव धर्म का प्रवर्तक माना जाता है। छांदोग्य उपनिषद जो कि सामवेद का उपनिषद है, उसमें कृष्ण को देवकी का पुत्र कहा गया है और कृष्ण के जो गुरु यहाँ पर बताए गए हैं वो आंगिरस को बताया गया है, घोर अंगिरस को इनका जो है कि गुरु बताया गया है, कृष्ण का गुरु, और देवकी का पुत्र यहाँ पर कहा गया है कृष्ण को छांदोग्य उपनिषद में, जो कि आपका सामवेद का उपनिषद है। और विष्णु को जो ऋग्वेद है उसमें आकाश के देवता के रूप में वर्णित किया गया है। ऋग्वैदिक काल के दौरान हमने आपको बताया था कि ऋग्वेद के जो दे, देवता हैं उनको तीन तरह के भागों में बांटा गया है। एक तो पृथ्वी के देवता, आकाश के देवता और अंतरिक्ष के देवता। तो उसी के अंतर्गत जो आकाश के देवता हैं उसमें शामिल किया गया है भगवान विष्णु को। और पृथ्वी के जो देवता वहां पर थे, चार प्रमुख देवता वहां पर आते हैं, बृहस्पति, सोम, अग्नि और पृथ्वी। बृहस्पति, सोम, अग्नि और पृथ्वी आपके पृथ्वी के देवता में आते हैं, जबकि आकाश के देवता के तौर पर वहां पर वरुण, सूर्य, मित्र, पूषण, विष्णु और अश्विन प्रमुख रूप से रहे थे। यानी कि छह प्रमुख देवता यहाँ पर थे, वरुण, सूर्य, मित्र, पूषण, विष्णु और अश्विन। अंतरिक्ष के देवता में इंद्र, पर्जन्य, रुद्र, वात और आप, ये प्रमुख रहे थे। इंद्र, पर्जन्य, रुद्र, आप, वात और वायु ये प्रमुख देवता रहे थे अंतरिक्ष के देवताओं के अंतर्गत। तो ऋग्वेद में विष्णु का उल्लेख आकाश के देवता के रूप में हुआ है। और उत्तर वैदिक काल का जब समय रहा था 1000 ईसा पूर्व से लेकर के 600 ईसा पूर्व के समय, उस दौरान जो प्रमुख देवता रहे हुए थे जनमानस के, वह प्रजापति, रुद्र और विष्णु रहे थे। प्रजापति प्रमुख देवता रहे थे, उसके साथ साथ रुद्र और विष्णु ने भी प्रमुख स्थान प्राप्त यहाँ पर कर लिया था। विष्णु को लोग इस दौरान अपना पालक और रक्षक मानने लगे थे। तो वहीं पतंजलि ने वासुदेव को विष्णु के का ही रूप बताया है। तो वासुदेव को विष्णु का रूप बताया है पतंजलि ने, और विष्णु को लोग यहाँ पर उत्तर वैदिक काल के दौरान अपना पालक और रक्षक मानने लगे थे। विष्णु पुराण में भी हमें जो वासुदेव हैं वासुदेव को एक विष्णु का ही नाम बताया गया मिलता है। और इस प्रकार हम देखते हैं कि जो कृष्ण और विष्णु हैं वह एक हो जाते हैं। तो जिसके बाद हम वैष्णव धर्म को एक और नया नाम दिया जाता है यहाँ पर, जिसका नाम है पांच रात्र धर्म कहा जाता है। तो पांच रात्र धर्म, वैष्णव धर्म और भागवत धर्म, ये तीन के तीन एक ही हैं, जो कि विष्णु कृष्ण से संबंधित मत के लोग रहे हैं। पांच रात्र धर्म की अगर मत की बात करें, धर्म की बात करें, तो इसमें जो आपके वैष्णव संप्रदाय, भगवान विष्णु को ईश्वर मानने वाले लोगों का ये संप्रदाय रहा था। और वैष्णव धर्म या जो वैष्णव संप्रदाय है उसको प्राचीनतम जो इसका नाम है, पहले इसको भागवत धर्म कहा जाता था, फिर उसके बाद इसको पांच रात्र धर्म मत कहा जाने लगा, पांच रात्र धर्म इसको कहा जाने लगा था। और इस संप्रदाय में जो प्रधान उपास्य देव रहे थे वो रहे थे वासुदेव। तो भागवत धर्म में, पांचरात्र धर्म में जो प्रमुख उपास्य देव यहाँ पर रहे थे वो रहे थे वासुदेव। और वासुदेव को ज्ञान, शक्ति, बल, वीर्य, ऐश्वर्य और तेज के छह गुणों से संपन्न होने के कारण भगवान या भगवत कहा गया और भगवत के उपासकों को भागवत कहा गया। तो भागवत धर्म कहाँ से बनता है? जब वासुदेव की उपासना की जाती है, वासुदेव को ज्ञान, शक्ति, बल, वीर्य, ऐश्वर्य और तेज के छह गुणों से संपन्न होने के कारण इन्हों इनको भगवान कहा गया और भगवान या इसको भाग भगवत कहा गया। और भगवत के जो उपासक थे वह आपके भागवत कहलाए। तो भागवत संप्रदाय जो है कि वो वासुदेव के उपासक रहे थे। इसके बाद हम यहाँ पर देखते हैं कि वैष्णव धर्म के अंतर्गत बहुत से उप संप्रदाय हमें देखने को मिलते हैं, जिसमें वैरागी, दास, रामानंद, वल्लभ, निम्बार्क, माधव, राधा वल्लभ, सखी और गौड़ीय। तो ये प्रमुख उप संप्रदाय हैं वैष्णव धर्म से संबंधित, जिसमें बैरागी, दास, रामानंद, वल्लभ, निम्बार्क, माधव, राधा वल्लभ, सखी और गौड़ीय प्रमुख रहे हैं। और वैष्णव धर्म का जो मूल रूप है वह आदित्य या जो है कि सूर्य देव की आराधना में मिलता है। तो वैष्णव धर्म का मूल रूप हमें कहाँ देखने को मिलता है? आदित्य या सूर्य देव की आराधना में हमें देखने को मिलता है वैष्णव धर्म का मूल रूप। भागवत अथवा जो पांचरात्र धर्म में वासुदेव यानी कि कृष्ण की उपासना के साथ साथ तीन अन्य व्यक्तियों की भी उपासना यहाँ पर की जाती थी। अब ये तीन अन्य व्यक्ति कौन थे? तो इनकी अगर बात करें तो एक तो संकर्षण रहे थे जिनको बलराम कहा जाता है, और ये वासुदेव और रोहिणी से उत्पन्न पुत्र ये रहे थे।
दूसरे जो रहे थे प्रद्युम्न रहे थे, जो प्रद्युम्न थे वह आपके कृष्ण और रुक्मणी से उत्पन्न पुत्र रहे थे। अनिरुद्ध तीसरे रहे थे, अनिरुद्ध जो है कि प्रद्युम्न से उत्पन्न पुत्र रहे थे। और अब इन तीनों के अलावा जो चौथे थे वो थे वासुदेव कृष्ण, इनको मिलाकर के इन्हें चतुर्व्यूह की संज्ञा दी गई थी। तो चतुर्व्यूह के अंतर्गत कौन-कौन से देवता शामिल हैं? एक तो वासुदेव कृष्ण शामिल हैं, संकर्षण यानी बलराम शामिल हैं, प्रद्युम्न शामिल हैं और अनिरुद्ध शामिल हैं। तो इन चार देवों को चतुर्व्यूह की संज्ञा यहाँ पर दी जाती है। भागवत धर्म में वासुदेव की पूजा का उल्लेख महर्षि पाणिनि के द्वारा भी किया गया है और इन्होंने वासुदेव के उपासकों को वासुदेवक कहा है। तो पाणिनि ने वासुदेव के उपासकों को किस नाम से संबोधित किया है? वह किया है वासुदेवक नाम से संबोधित किया है। जो ग्रंथ हमें मिलता है, धर्म के बारे में जो जानकारी मिलती है भागवत धर्म को लेकर के, या जो वेदों से हमें जानकारी मिलती है, जिन ग्रंथों से हमें जानकारी मिलती है, उसमें वेद हो गए, पुराण हो गए, उनके आधार पर हम कह सकते हैं कि जो भागवत धर्म था उसका जो आरंभ में जो क्षेत्र था वह मथुरा और उसके आसपास के क्षेत्र का क्षेत्र रहा था और मथुरा के आसपास के क्षेत्रों में ही यह धर्म प्रचलित हुआ था। यूनानी राजदूत मेगस्थनीज के अनुसार जो सूरसेन महाजनपद था जिसकी राजधानी मथुरा थी, मथुरा के लोग हेराक्लीज के उपासक रहे थे और हेराक्लीज का तात्पर्य यहाँ पर वासुदेव कृष्ण से ही लगाया जाता है। तो यूनानी राजदूत मेगस्थनीज ने सूरसेन महाजनपद जिसकी राजधानी मथुरा थी कहा था कि यहाँ के लोग हेराक्लीज नामक देव की उपासना करते हैं और हेराक्लीज जो देव हैं उनकी जो उनका जो तात कह सकते हैं कि जो इनका जो सामंजस्य बैठता है वो वासुदेव कृष्ण से बैठता है, ठीक है। और मथुरा में से इस धर्म का प्रचार प्रसार धीरे धीरे भारत के अन्य क्षेत्रों में यहाँ पर किया हुआ और दक्षिण भारत में वैष्णव धर्म का प्रचार प्रसार जो है कि अलवार, ठीक है, किसने? अलवार, अलवार संतों के द्वारा प्रचार प्रसार किया दक्षिण भारत के क्षेत्र में, जबकि उत्तर भारत के क्षेत्र में राजा महाराजाओं ने इस धर्म को संरक्षण दिया और धीरे धीरे जो है कि यह धर्म लोकप्रिय होता चला गया, भागवत धर्म। और भागवत धर्म से संबंधित प्रथम जो उपलब्ध प्रस्तर स्मारक है वो विदिशा बेसनगर का गरुड़ स्तंभ है और इस गरुड़ स्तंभ को बनाया था आपका हेलियोडोरस ने, जो एक यवन राजदूत था हेलियोडोरस, उसने इस गरुड़ स्तंभ की स्थापना करी थी और इससे पता चलता है कि इसने भागवत धर्म ग्रहण किया हुआ था और इस स्तंभ की इसने पूजा की हुई थी। तो भागवत धर्म से संबंधित प्रथम उपलब्ध जो प्रस्तर स्मारक है वह विदिशा बेसनगर का गरुड़ स्तंभ है और इससे पता चलता है कि यह तक्षशिला के यवन राजदूत हेलियोडोरस के द्वारा बनाया गया था और जिसने भागवत धर्म ग्रहण किया था और इस स्तंभ की स्थापना करके उसने इसकी पूजा की हुई थी। और गरुड़ स्तंभ में जो उत्कीर्ण लेख है उसके आधार पर जो हेलियोडोरस है, हेलियोडोरस को भागवत तथा वासुदेव को इसने देव देवस अर्थात देवों का देवता कहा है। तो गरुड़ स्तंभ में जो उत्कीर्ण लेख है उससे जानकारी मिलती है कि जो हेलियोडोरस था उसने भागवत यानी कि वासुदेव को देव देव देवस अर्थात देवों का देवता कहा था। और महाक्षत्रप सोडस सोडासकालीन मोरा जो मथुरा में स्थित जो है कि एक पाषाणकालीन पाषाण का लेख है, उसमें पंच वीरों की पाषाण मूर्ति को मंदिर में स्थापित किए जाने का उल्लेख मिलता है। तो महाक्षत्रप क्षत्रप जो आपका सोडसकालीन मोरा जो मथुरा पाषाण लेख है, उसमें पंच वीरों की पाषाण मूर्ति प्रतिमाओं को या मूर्तियों को मंदिर में स्थापित किए जाने का उल्लेख है। और ये पंचवीर कौन है? एक तो संकर्षण है स्वयं, जिनका नाम है बलराम, जिनको जाना जाता है, वासुदेव यानी कृष्ण है, प्रद्युम्न यहाँ पर हैं, सांब यहाँ पर हैं और अनिरुद्ध हैं। सांब कृष्ण और जामवंती से उत्पन्न संतान माने जाते हैं सांब, अनिरुद्ध और सांब, प्रद्युम्न, वासुदेव, कृष्ण और संकर्षण यानी बलराम, ये पंचवीरों में आते हैं। और इनके बारे में जानकारी मिलती है कि जो कि महाक्षत्रप सोडसकालीन जो मोरा मथुरा पाषाण लेख है उसमें जानकारी मिलती है कि इनकी पाषाण प्रतिमाओं को मंदिर में स्थापित किया जाना आरंभ किया गया था। कुषाण शासक जो हुविष्क था उसने वासुदेव और विष्णु की पूजा के बारे में इससे जानकारी मिलती है कि इसने वासुदेव और कृष्ण दोनों की पूजा की थी, जो कि दोनों ही एक ही मत यहाँ पर देखने को हमें मिलते हैं, वैष्णव मत या भागवत मत, ठीक है। और गुप्त नरेश जो थे वह यहाँ पर वैष्णव मतानुयायी थे, यानी कि यह वैष्णव भागवत धर्म को मानने वाले ये लोग थे गुप्त नरेश, जिनका शासनकाल दो सौ पिछहत्तर ईस्वी के दौरान शुरू होता है। तो दो सौ पिछहत्तर ईस्वी के दौरान गुप्त साम्राज्य स्थापित होता है और यह गुप्त नरेश जो थे वो वैष्णव मत को मानने वाले थे, भागवत धर्म को मानने वाले थे और इन्होंने वैष्णव धर्म को ही अपना राजधर्म बनाया था। और अधिकांश जो गुप्त शासक थे उन्होंने परम भागवत की उपाधि भी धारण करी थी। तो अधिकांश गुप्त शासकों ने परम भागवत की उपाधि भी यहाँ पर धारण करी थी। और विष्णु का जो वाहन गरुड़ है उसको गुप्त शासकों ने अपना राज्य चिन्ह यहाँ पर बनाया था। गुप्त शासकों ने गरुड़ को अपना राजकीय चिन्ह बनाया था। और मेहरौली स्तंभ जो अभिलेख है उससे हमें जानकारी मिलती है कि जो चंद्रगुप्त द्वितीय विक्रमादित्य था उसने विष्णु पद पर्वत पर विष्णु ध्वज की स्थापना करी थी। तो कौन से स्तंभ अभिलेख से हमें जानकारी मिलती है कि चंद्रगुप्त द्वितीय, जो विक्रमादित्य के नाम से भी जाना जाता है, उसने विष्णु पद पर्वत पर विष्णु ध्वज की स्थापना करी थी। तो वह जानकारी हमें मिलती है मेहरौली के स्तंभ अभिलेख से। स्कंदगुप्त का जो भीतरी स्तंभ अभिलेख है, उससे जानकारी मिलती है कि स्कंदगुप्त ने विष्णु की मूर्ति स्थापित करी और उसकी पूजा अर्चना यहाँ पर की थी। तो विष्णु की मूर्ति स्थापित करने की जानकारी स्कंदगुप्त के द्वारा भीतरी स्तंभ अभिलेख से हमें मिलती है। अमर सिंह, जो कि चंद्रगुप्त द्वितीय के राजदरबार में नौ रत्नों में से एक रत्न था, उसने अमर कोश की रचना करी और इस अमर कोश में विष्णु के उनचालीस नामों का वर्णन मिलता है। तो अमर कोश में विष्णु के कितने नामों का उल्लेख मिलता है? तो उनचालीस नामों का उल्लेख मिलता है। और अमर कोश की रचना चंद्रगुप्त द्वितीय के दरबार में जो नौ रत्न थे उनमें से एक रत्न अमर सिंह के द्वारा इसकी रचना की गई अमर कोश की। वैगी के जो चालुक्य थे, यानी कि जो पूर्वी चालुक्य थे, आप कह सकते हैं कि जो आपका गोदावरी नदी का क्षेत्र था उसके दक्षिण में स्थित था वैगी साम्राज्य आंध्र प्रदेश के क्षेत्र में। कह सकते हैं जो चोल साम्राज्य था, चोल साम्राज्य के उत्तर की दिशा में स्थित था वैगी वैगी के चालुक्य का साम्राज्य। तो यह भी आपके वैष्णव मतानुयायी थे, यानी कि वैष्णव धर्म को, भागवत धर्म को मानने वाले लोग थे चालुक्य शासक जो पूर्वी चालुक्य रहे थे। और इन्होंने भी गुप्तों के समान अपना राज की जो चिन्ह था वो गरुड़ को अपनाया हुआ था। तो गुप्त शासकों के समान गरुड़ को राजकीय चिन्ह के रूप में किस शासकों के द्वारा अपनाया गया? तो पूर्वी चालुक्य शासकों के द्वारा, वैगी के चालुक्य शासकों के द्वारा गरुड़ को अपना राजकीय चिन्ह बनाया गया था। और राष्ट्रकूट शासक जो दंती दुर्ग था, तो दंती दुर्ग ने महाराष्ट्र में जो एलोरा का दशावतार मंदिर है, एलोरा महाराष्ट्र के क्षेत्र में दशावतार का प्रसिद्ध मंदिर बनाया था। और इस मंदिर में विष्णु के दस अवतारों की कथाएँ मूर्ति के रूप में अंकित हैं। तो एलोरा का दशावतार मंदिर किस राजवंश ने बनाया है? राष्ट्रकूट राजवंश ने बनाया है। राष्ट्रकूट राजवंश के अंतर्गत दंती दुर्ग राजा के द्वारा बनाया गया है। और इस दशावतार मंदिर में विष्णु के दस अवतारों की कथाओं को मूर्तियों के रूप में अंकित यहाँ पर किया गया है। इसके लिए अलावा हम यहाँ पर देखते हैं कि जो क्षेमेंद्र के द्वारा रचना की गई है दशावतार चरित, दशावतार चरित में भी विष्णु के दस अवतारों का उल्लेख हमें मिलता है। क्षेमेंद्र द्वारा रचित दशावतार चरित में भी विष्णु के दस अवतारों की जानकारी मिलती है। जैसा कि हमने आरंभ में भी बताया था कि मथुरा के क्षेत्र में भागवत धर्म यानी कि वैष्णव धर्म का यहाँ पर जन्म होता है और बाद में देखते हैं कि धीरे धीरे राजाओं के द्वारा, गुप्त शासकों के द्वारा, राष्ट्रकूट शासकों के द्वारा, वैगी के चालुक्य शासकों के द्वारा वैष्णव धर्म को यहाँ पर संरक्षण मिला था और इसका प्रचार प्रसार हुआ। और दक्षिण भारत के क्षेत्र में इस वैष्णव धर्म का प्रचार प्रसार अलवार संतों के द्वारा किया गया और अलवार शब्द का अर्थ होता था ज्ञानी व्यक्ति। और अलवार संतों की जो संख्या यहाँ पर बताई गई है, बारह प्रमुख अलवार संतों की संख्या बताई गई है, जिसमें से प्रमुख तौर से हम देखते हैं जो प्रमुख संत रहे हैं, एक तो पोईगई रहे हैं, पूडम रहे हैं, पेय रहे हैं, तिरुमंगई रहे हैं और आल्ड आंडाल रहे हैं, आंडाल और नंबालवार रहे हैं, नंबालवार, आंडाल, तिरुमंगई, पेय, पूडम, पोईगई, ये प्रमुख आपके अलवार संत रहे हैं जिन्होंने दक्षिण भारत के क्षेत्र में वैष्णव धर्म का प्रचार प्रसार यहाँ पर किया है। इन आलवार संतों में ही एकमात्र साध्वी रही हैं जिनका नाम है अल्डाल रही हैं, अल्डाल। तो अल्डाल जो है वह एक महिला साध्वी रही हैं आलवार संतों में, जो मोस्ट इंपोर्टेंट आपको यहाँ पर ध्यान देना है। आलडाल जो क्या रही हैं, साध्वी रही हैं अलवार संतों में, एकमात्र महिला। चोल काल के दौरान जो वैष्णव धर्म था उसका प्रचार प्रसार अलवार संतों की जगह आचार्यों ने ले लिया था। तो चोल साम्राज्य के अंतर्गत, चोल शासन काल के अंतर्गत हम देखते हैं कि जो वैष्णव धर्म का प्रचार प्रसार इससे पहले दक्षिण भारत के क्षेत्र में अलवार संतों के द्वारा किया जाता था, अब अलवार संतों की जगह यहाँ पर आचार्यों ने ले रही थी और आचार्यों के द्वारा दक्षिण भारत के क्षेत्र में आपका जो वैष्णव धर्म था उसका प्रचार प्रसार किया जाने लगा। और आचार्य परंपरा में प्रथम जो नाम उभर करके आता है वो आता है नाथ मुनि का। और नाथ मुनि को मधुर कवि का शिष्य बताया जाता है। नाथ मुनि के द्वारा एक प्रमुख रचना यहाँ पर रची गई जिसका नाम था न्याय तत्व। तो न्याय तत्व की रचना किसने करी है? नाथ मुनि ने करी है। नाथ मुनि जो है कि आचार्य परंपरा में इनका प्रथम नाम आता है और ये मधुर कवि के शिष्य यहाँ पर रहे हैं। न्याय तत्व की रचना इन्होंने करी हुई है। विष्णु पुराण में हमें दस अवतारों के बारे में जानकारी मिलती है विष्णु के, और जिसमें मुख्य रूप से आप स्क्रीन पर देख सकते हैं कि कौन-कौन से अवतार हैं। मत्स्य अवतार, कूर्म यानी कि कच्छप अवतार, बराह अवतार, नरसिंह अवतार, वामन अवतार, परशुराम अवतार, राम अवतार, कृष्ण अवतार, बुद्ध अवतार, कल्कि अवतार यानी कि कली अवतार। कली अवतार कहा जाता है कि ये भविष्य में होने वाला है और भगवान विष्णु के द्वारा जो दैत्यराज हिरण्यकश्यप था, हिरण्याक्ष था, हिरण्याक्ष के वध करने के लिए उन्होंने वराह अवतार धारण करा था और उसके चंगुल से यहाँ पर धरती को छुड़ाया हुआ था। ऐसी कल्पना यहाँ पर की जाती है कि भविष्य में भगवान विष्णु जो है कि हाथ में तलवार लेकर के श्वेत अश्व पर सवार होकर के धरती पर अवतरित होंगे, जो कि कली का समय होगा यानी कि कल्कि का समय होगा। इसके अलावा यहाँ पर हम देखते हैं कि वायु पुराण में हमें जो चार प्रमुख देवता रहे थे, जिनमें से जो है कि आपके जो प्रमुख यहाँ पर जो देव थे, एक तो संकर्षण यानी कि जो बलराम रहे थे, संकर्षण, अनिरुद्ध अनिरुद्ध, प्रद्युम्न और उसके अलावा सांब जो थे उसको भी यहाँ पर पंच, उस पंचवीर में शामिल किया जाता है। जैसा कि हमने आपको इससे पहले यहाँ पर बताया हुआ कि जो पंचवीर में जो शामिल लोग थे उसमें एक तो संकर्षण बलराम, वासुदेव यानी कृष्ण और उसके बाद जो है कि अनिरुद्ध यहाँ पर है और प्रद्युम्न जो है और प्रद्युम्न के बाद जो है कि सांब। तो ये पांच जो पंचवीरों में आते हैं, इनके बारे में जानकारी हमें वायु पुराण से मिलती है। भागवत संप्रदाय में जो है कि नवधा भक्ति को विशेष महत्व दिया गया, यानी कि भक्ति के द्वारा यहाँ पर उद्धार करना प्रमुखता दी गई है भक्ति के माध्यम से। और नवधा भक्ति भागवत संप्रदाय का एक प्रमुख विशेष तत्व है या इसका नवधा भक्ति का विशेष महत्व है वैष्णव संप्रदाय में, भागवत संप्रदाय में। और वैष्णव धर्म के अंतर्गत हमने कहा था कि अलवार संतों की जगह दक्षिण भारत में आचार्यों ने वैष्णव धर्म को प्रचार प्रसार करने का कार्य किया था। तो इसमें जो रहे थे रामानुज रहे थे, माधव यहाँ पर रहे थे, बल्लभ रहे थे और चैत्य रहे थे, चैतन्य रहे थे, चैतन्य, बल्लभ, माधव और रामानुज। तो ये प्रमुख आचार्य रहे थे वैष्णव धर्म के अंतर्गत। और वर्तमान में जो सभी सम, जो भी ये संप्रदाय हैं, ये संप्रदाय जो है कि अपने प्रमुख आचार्यों के नाम से ही जाने जाते हैं। और इन सभी संप्रदायों का जो उदय होता है वो दक्षिण भारत में होता है। तो सभी जो भी आचार्य संप्रदाय है उनका जन्म दक्षिण भारत में होता है। और वर्तमान में जितने भी वैष्णव धर्म से संबंधित संप्रदाय हैं वह अपने आचार्यों के नाम पर ही जाने जाते हैं, जिसमें रामानुज, माधव, बल्लभ और चैतन्य संप्रदाय प्रमुख हैं। ठीक है, ये आपके आचार्य रहे हैं जिन्होंने वैष्णव धर्म का प्रचार प्रसार किया अलवार संतों की जगह पर। तो ये सारी चीज़ें आपको ध्यान देनी है जो कि वैष्णव धर्म से संबंधित चीज़ें रही हैं। अब अगले वीडियो के अंक में हम देखेंगे जो यहाँ पर आचार्य परंपरा रही है, उन आचार्य परंपराओं से संबंधित जो चीज़ें रही हैं उस पर चर्चा करेंगे। और अन्य साथ ही साथ कुछ यहाँ पर जो संप्रदाय हुए हैं, जो अलग-अलग मत यहाँ पर वैष्णव संप्रदाय धर्म के अंतर्गत जो अलग-अलग मतों का प्रतिपादन किया गया है उसके बारे में चर्चा करेंगे। मिलेंगे अपने अगले वीडियो के अंक में। इस वीडियो में इतना ही। वीडियो ज़्यादा लंबा ना हो, एक विस्तार के साथ छोटे-छोटे अंकों में सारी जानकारी आप तक पहुंचाने की हमारी कोशिश है इतिहास विषय की। तो तब तक के लिए नमस्कार। मिलेंगे अपने अगले वीडियो के अंक में। घर पर रहें, सुरक्षित रहें, अपने अपनों का ध्यान रखें। जय हिंद, जय भारत।